हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरी मैथमेटिक्स क्लास में और आप देख रहे हैं क्लासेस बाय प्रिया। आज हम pair of linear equation in two variables जो क्लास टेंथ की बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है और बोर्ड में इसमें से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। आज हम इस चैप्टर का में देखेंगे substitution method के द्वारा कैसे हम दो linear equation को सॉल्व करते हैं, उन्हें हल करते हैं। चलिए देखते हैं substitution method. हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास कोई दो linear equation x plus y equal to fourteen, x minus y equal to two है। इसको substitution method से सॉल्व करने के लिए हम स्टेप वाइज कुछ करेंगे। चलिए देखते हैं। ले मान लेते हैं ये इक्वेशन फर्स्ट है और ये इक्वेशन सेकंड है। स्टेप वन, हम इन दोनों में से कोई एक इक्वेशन को लेकर उस पे सेल्फ उसे सॉल्व करते हैं। चलिए हम इक्वेशन वन ले लेते हैं। अब हम यहाँ से x का मान निकालेंगे। X equal to fourteen minus y. आप जानते ही हैं कि ये y हमारा पॉजिटिव है, जब ये इक्वल के राइट साइड पे आएगा तो यह निगेटिव हो जाएगा। इस तरह हमारा x equal to fourteen minus y आ गया। स्टेप टू, हम इस x का मान इक्वेशन दो में रख लेंगे और इस इक्वेशन को इक्वेशन थर्ड दे देंगे। हम जानते हैं कि हमारी इक्वेशन टू है x minus y equal to two. हम इसमें x का मान रखेंगे तो हमें पता है कि x का मान 14 माइनस वाई है। चलिए रखते हैं 14 minus y minus y equal to two. 14 minus y minus का y माइनस का y माइनस का two y equal to two. Now हम वेरिएबल को एक साइड ले जाएंगे, न्यूमेरिक वैल्यू को एक साइड ले जाएंगे। नाउ माइनस टू वाई जब राइट हैंड साइड साइड जाएगा तो ये प्लस का टू वाई हो जाएगा। प्लस का टू जब ये लेफ्ट हैंड साइड आएगा तो ये निगेटिव टू हो जाएगा, यानी फोर्टीन माइनस टू।
Now 2y equals to 12, y equals to 12 by 2, y equals to 6. तो देखा दोस्तों कैसे हमने substitution स्टेप टू से y की वैल्यू फाइंड कर ली है। अब हम इस y की वैल्यू स्टेप थ्री में इस y का वैल्यू इक्वेशन नंबर तीन में रखेंगे। आइए देखते हैं। हमें पता है इक्वेशन नंबर तीन है x equal to fourteen minus y। इस इक्वेशन में y का मान रखने पर x equal to fourteen minus six, x equal to eight. तो देखा दोस्तों कैसे हमने substitution method के द्वारा अपनी linear equation को सॉल्व किया। मुझे आशा है कि आपको ये समझ में आया होगा। ऐसे ही स्टेप वाइज आप करेंगे तो आपका substitution method कभी गलत नहीं होगा और हम आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को subscribe करें। Thank you.